प्रश्न एक एपीएच फायरिंग के दौरान क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए? उत्तर एपीएच फायरिंग को रोकने के लिए सावधानियाँ निम्नलिखित उपाय हैं जिनके द्वारा एपीएच आग को रोका जा सकता है। एक एपीएच धूल रिसाव को खत्म करना होगा। दो S steam coil air preheater boiler के ठंडे स्टार्टअप के दौरान सेवा में प्रयोग में लिया जाना है। तीन, वंचित भट्टी दबाव बनाए रखने के माध्यम से। चार, अग्नि संवेदी उपकरण हमेशा सेवा में होना। पाँच एपीएच को ठंडे स्टार्टअप के दौरान प्रयोग से वंचित रखकर बाईपास करके। छह, फ्लू गैस में ऑक्सीजन व कार्बन मोनोऑक्साइड के स्तर को सही तरह से बनाए रखकर। प्रश्न दो, रो सिस्टम के क्या फ़ायदे हैं? उत्तर, निम्नलिखित प्रकार से हैं जो कि डीएम प्लांट से अच्छा है। एक, बैकवॉश की ज़रूरत नहीं। दो, अधिक रासायनिक खपत नहीं। तीन, बहुत कम जगह की आवश्यकता। चार, बहुत कम संचालन और परियोजना लागत। प्रश्न तीन, वाष्पशील पदार्थ से क्या मतलब है और सीएफबीसी बायलर में इसका क्या योगदान है? उत्तर, वाष्पशील पदार्थ इसमें मुख्य रूप से हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोजन H2 के साथ कार्बन C का संयोजन होता है, विभिन्न अनुपातों में अन्य गैस बनाने वाले घटकों के साथ। ये गैसीय रूप में मुक्त होते हैं जब ईंधन शुरू में गर्म हो जाता है और लंबी पीली लौ के साथ ईंधन के बेड के ऊपर जलने लगता है। सीएफबीसी BOILER में वाष्पशील पदार्थ की भूमिका कम वाष्पशील पदार्थ में कोयला होता है, बिना किसी परेशानी के सीएफबीसी BOILER भट्टी में आसानी से जल सकता है, जबकि अन्य प्रकार के बॉयलरों की तुलना में सर्कुलेशन रेट बहुत अधिक है। इसलिए जब भी कोयले का वाष्पशील पदार्थ का निम्न स्तर का हो तो जलने का यह सबसे उपयुक्त तरीका है। उच्च वाष्पशील पदार्थ का सीएफबीसी BOILER में कोई असामान्य प्रभाव नहीं है। प्रश्न चार, संतृप्त या सुपर गर्म करने के लिए कौन सी भाप अच्छी है और क्यों? उत्तर, सूखी संतृप्त ड्राई सेचुरेटेड स्टीम प्रक्रिया हीटिंग के लिए अच्छी है क्योंकि इसमें उच्च गुप्त गर्मी होती है, जो कि स्टीम के अवस्था के परिवर्तन में मदद करती है। प्रश्न पाँच, कोयले के दहन को कौन से कारक प्रभावित करते हैं? एक, फ्लूडाइज करने वाले कण का वेग। दो, बेड का तापमान। तीन, कोयले के कण का आकार। चार, एयर नोजल पर बेड की ऊंचाई और डीपी दाबांतर। पाँच, पीए हेडर का दबाव। छह, अतिरिक्त वायु स्तर। प्रश्न छह, फायर ट्यूब और वाटर ट्यूब BOILER से क्या समझते हैं? उत्तर, फायर ट्यूब BOILER में एक ट्यूब जिसमें बाहर की तरफ़ पात्री होता है और अंदर दहन के उत्पादों को ले जाता है। यह कम क्षमता के और कम दबाव वाले स्टीम के लिए प्रयोग होता है। वाटर ट्यूब BOILER में एक ट्यूब जिसमें पानी होता है और अंदर की तरफ़ भाप होती है और बाहर की तरफ़ गर्म होती है। यह BOILER अधिक क्षमता और अधिक दबाव के स्टीम के लिए प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार के BOILER की ऊर्जा दक्षता फायर ट्यूब वाले BOILER की तुलना में अधिक होती है। प्रश्न सात, गेट वाल्व पर ग्लोब वाल्व के क्या फायदे और नुकसान हैं? उत्तर, ग्लोब वाल्वों के लाभ। एक, ग्लोब वाल्व गेट वाल्वों के विपरीत गंभीर क्षति के बिना लंबी अवधि में आसानी से ड्रॉयल या मॉड्यूलेट प्रवाह कर सकते हैं।
दो globe valve stop check valve के रूप में कार्य कर सकता है। तीन वाल्व के भागों की मरम्मत और बदलने में आसान है। ग्लोब वाल्व से नुकसान, एक ग्लोब वाल्व बहुत महँगे होते हैं। दो ग्लोब वाल्व डिज़ाइन में थोड़ा जटिल होता है।